मध्य प्रदेश में patwari भर्ती परीक्षा घोटाला अभी ठीक तरह से शांत भी नहीं हुआ कि मध्य प्रदेश में police आरक्षक भर्ती परीक्षा के घोटाले की खबरें सामने आ रही हैं। मध्य प्रदेश के युवा निगाहें गड़ाए बैठे हैं कि इकतीस अगस्त को जो जांच सौंपी जाएगी मध्य प्रदेश सरकार को, उसमें क्या होगा। ऐसे में अब लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा, क्या patwari स्टाइल में हो रहा है मध्य प्रदेश की police आरक्षक भर्ती परीक्षा में घोटाला। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. सभी से एक अपील है कि इस आवाज को SUBSCRIBE कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk के Join बटन या Thanx बटन के द्वारा हमें आर्थिक रूप से सहयोग कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। ऐसा लग रहा है कि vyapam का नाम भले बदल दिया गया, मध्य प्रदेश एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड कर दिया गया, लेकिन मध्य प्रदेश के युवाओं की परेशानियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। mp ईएसबी शायद युवाओं को परेशान करने के लिए ही बनाया गया है। यह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक तरफ मध्य प्रदेश में police आरक्षक भर्ती परीक्षा चल रही है, लोग इस बात से परेशान हैं कि कैसे अपने परीक्षा केंद्र तक पहुंचें। दो दिन पहले उन्हें centre बताए जा रहे हैं, कोई रिजर्वेशन न होने की वजह से परेशान है तो कोई परेशान है कि ट्रेन समय पर नहीं पहुंच पा रही है। ऐसे में ज़रा सोचिए कि जो युवा इतनी दूर से आकर के परीक्षा देने आता होगा और उसे सुनने को मिलता होगा कि patwari भर्ती परीक्षा के जैसे मध्य प्रदेश की police आरक्षक भर्ती परीक्षा के उस centre पर जहां वो पेपर देने आया हुआ है वहां पर घोटाला हो सकता है। यह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक खबर आई है balaghat से। balaghat में एक कॉलेज है जहां पर mp की police आरक्षक भर्ती परीक्षा आयोजित करवाई जा रही थी, उसका नाम है सरदार पटेल विश्वविद्यालय। यहां पर एक व्यक्ति जो पेपर दे रहा था उसकी कुछ संदिग्ध गतिविधियां वहां पर पाई गई और तुरंत विश्वविद्यालय प्रबंधन ने उसके खिलाफ FIR दर्ज करा दी। उसके बाद balaghat की police हरकत में आई और इस मामले की गुपचुप तरीके से जांच कर रही है, क्योंकि इसके तार gwalior से जुड़े पाए जा रहे हैं और साथ ही साथ बताया जा रहा है कि patwari भर्ती के भी कुछ सुराग police को मिल सकते हैं। ऐसे में police चार आरोपियों की तलाश कर रही है gwalior के भीतर और किसी भी प्रकार की जानकारी इसमें नहीं दी गई है। लेकिन सवाल जरूर खड़े करती है कि mp ईएसबी आखिर कर क्या रहा है। क्या mp ईएसबी के हाथ इतने मजबूत नहीं है कि बिना घोटालों के या बिना इन घोटाले की खबरों के परीक्षाएं आयोजित करवाई जा सकें। इस खबर के सामने आने के बाद इसमें यह बताया गया है कि किस तरीके से फर्जीवाड़ा करते हैं। police ने जब आरोपी से पूछताछ की है तो उसमें बताया गया है जो सर्वर होता है परीक्षा एजेंसी का, वहां से कनेक्ट किया जाता है कंप्यूटर लैब में जो सिस्टम होते हैं, इनमें किसी भी प्रकार की तकनीकी खराबी बताई जाती है और जब इसको सही किया जाता है तो मेन सर्वर से जोड़ने की कोशिश की जाती है और जब जुड़ जाता है उसके बाद उस परीक्षार्थी को हटा दिया जाता है, जो पेपर दे रहा है उसकी जगह कोई और बैठता है और फिर सिस्टम पर सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। इस तरीके से कोशिश की जाती है पेपर सॉल्व करने की और बताया जा रहा है कि इसी तरीके से patwari भर्ती में फर्जीवाड़ा हुआ है। ये तो जांच सामने जब आएगी जब पूरी तरीके से, तब और खुलासे होंगे कि आखिर patwari भर्ती परीक्षा में किस तरह से जो है सॉल्व किया गया है पेपर और mp की police आरक्षक भर्ती परीक्षा में भी तो कहीं gwalior पहले चर्चाओं में बना था, कहीं इस बार कोई दूसरे शहर का परीक्षा केंद्र तो नहीं कर रहा उस तरीके के घोटाले। हालांकि police अपनी तरफ से कोशिश कर रही है और जो विश्वविद्यालय प्रबंधन है वो भी कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी प्रकार की अनियमितता या गड़बड़ी ना हो, लेकिन इस प्रकार की खबरें छात्रों के मन में शंका पैदा करती हैं कि patwari भर्ती की तरह police आरक्षक भर्ती परीक्षा में भी हो तो नहीं रहा घोटाला। आप इस खबर पर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। और साथ ही साथ mp ईएसबी क्या घोटाला को रोकने में पूर्ण रूप से असक्षम है या सक्षम है, इस पर भी आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही साथ saral talk के Join बटन को Join कर और Thanx बटन के द्वारा हमें आर्थिक रूप से सहयोग कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।